हेलो दोस्तों, मेरे चैनल घर की रसोई विद suniti sarkar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। गर्मियों का मौसम शुरू होते ही सभी को ठंडा ठंडा पीना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आज हम आप सभी के लिए लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी, yummy, delicious, immunity booster, healthy, एकदम बाजार जैसा मिल्क बादाम। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली में। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मिल्क बादाम के लिए हमने 1 लीटर दूध लिया है और 10-15 बादाम लिए हैं, इसको 2 घंटे भिगोकर छील लिए हैं। एक मोटे तले का बर्तन लेंगे जिसमें दूध को उबलने के लिए चढ़ा देंगे और बादाम जो हमने छील कर रखे हैं उसको ग्राइंडर में डालकर दरदरा सा पीस कर पेस्ट बना लेंगे और पीसने के लिए थोड़ा सा उसमें दूध डाल देंगे ताकि वो आसानी से पिस जाए। तो बादाम पीस कर रख लिया है और इसको एक कटोरी में निकाल लिया है हमने बादाम को पीस कर। तो देखिए दूध भी और अच्छे से खौलने लगा है। तो दूध को धीरे-धीरे से चलाते रहेंगे और भी किनारे से इसकी मलाई भी छुड़ा देंगे। बाजार जैसा मिल्क बादाम बनाने के लिए हमें एक कटोरी में नॉर्मल टेम्परेचर का थोड़ा सा दूध लेंगे और उसमें 2 टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर डालकर घोल देंगे अच्छे से। दूध खौल रहा है तो अब इसमें 10-5 धागे केसर के डाल देंगे ताकि उसका भी अच्छा सा कलर आ जाए दूध में। जब भी हमें दूध को थोड़ा गाढ़ा करना हो तो मोटे तले का बर्तन ही इस्तेमाल करना चाहिए, नहीं तो दूध जल सकता है, उससे महक दूध की बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो सकती है। और अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने 1 लीटर दूध में आधा कप या 8 चम्मच चीनी डाली है। चीनी डालने के बाद भी दूध को खौलने देंगे और दूध ज़्यादा देर खौलाने से अच्छे से मलाईदार दूध हो जाता है। ये हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं। हमने कुछ काजू लिए, 4-5 काजू, उसको थोड़ा सा बड़ा-बड़ा काट लिया है और 5-6 हमने बादाम भी उसको बारीक काट लिए हैं और 2-4 पिस्ते भी काट लिए हैं। ये देखिए बादाम हमें इसी तरह से थोड़ा सा मोटा सा पीसना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। और ड्राई फ्रूट्स आप अपने मनपसंद के ले सकते हैं, जो भी आप यूज़ करना चाहें। दूध को देखिए इसी तरह से थोड़ी-थोड़ी देर पे चलाते रहना है। दूध को मीडियम आंच पे रखना है। और देखिए कितनी बढ़िया मलाईदार दूध हो गया है। तो अब हम इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स काटे हैं उसको डाल देंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स नहीं डालेंगे, थोड़े से बचा लेंगे गार्निश के लिए। और जो हमने बादाम पीस कर रखा है उसको भी इसी समय डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया मलाईदार दूध हो गया है। तो अब हम इसमें सारी चीज़ें बारी-बारी से डाल देंगे। बादाम को डालने के बाद फिर से दूध को चला देंगे।
गैस को इस समय सिम कर देंगे और देखिए कितना मलाईदार बढ़िया सा दूध लग रहा है। बहुत ही बढ़िया गाढ़ा दूध हो गया है। जो हमने केसर के धागे डाले थे उसका भी कलर अच्छा सा आ गया है, हल्का सा पीला सा हो रहा है, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। तो इसी तरह का हमें दूध में कलर चाहिए था। और मीडियम गैस पे कभी मीडियम कर दे, कभी सिम कर दे, इसी तरह से दूध को हमें चलाते हुए किनारे से मलाई छुड़ाते हुए दूध को गाढ़ा कर लेना है और बहुत ही बढ़िया बादाम मिल्क शेक बनकर तैयार होगा। जो हमने कस्टर्ड पाउडर घोल के रखा था ना, उसको अब हम धीरे धीरे से डालते जाएंगे और चम्मच से एक हाथ से चलाते जाएंगे। थोड़ा सा डालेंगे कस्टर्ड और फिर उसको चला देंगे। इस तरह से अगर कस्टर्ड के घोल को हम दूध में मिक्स करते हैं तो गुलटियाँ भी नहीं पड़ने पाएंगी और कस्टर्ड अच्छे से दूध में मिक्स हो जाएगा। गैस को इस समय सिम ही रखें, तेज़ गैस पे बिल्कुल भी कस्टर्ड का घोल मत मिलाएं। कस्टर्ड पाउडर का सारा घोल दूध में मिक्स हो गया है तो थोड़ी देर डालने के बाद भी हम इसे चला देंगे। और अब इस समय गैस को हमने बंद कर दिया है। तो देखिए कितना बढ़िया अच्छा सा तैयार हुआ है। इसी तरह का गाढ़ापन हमें चाहिए। देखिए एक कोट चढ़ जाए चम्मच में, पीछे से अगर देखते हैं तो इसी तरह का हमें गाढ़ापन चाहिए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो ये कस्टर्ड बन जाएगा।
थोड़ी देर ठंडा होने के बाद इसको हम फ्रिज में रख देंगे। तो एक घंटा हो गया है फ्रिज में रखे हुए। तो ये देखिए निकाला है Milk Badam, कितना बढ़िया तैयार हुआ है। ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना बहुत ज़्यादा पतला है। इसी तरह का हमें गाढ़ापन चाहिए। जैसा कि बाज़ार में हमें दिखता है Milk Badam, ठीक ठीक उसी तरह का Milk Badam बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही बढ़िया और डिलीशियस Milk Badam बनकर तैयार हुआ है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। ट्राई करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि ये Milk Badam कैसा बना है। तो कब बना रहे हैं Milk Badam? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली में। बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब बाज़ार का टेस्ट घर बैठे-बैठे लें, ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं। धन्यवाद।